अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel. I hope you are all well today. आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने लगी हूँ वो probability से रिलेटेड सम क्वेश्चंस हैं जिन्हें मैं डिटेल में सॉल्व करूँगी और क्वेश्चंस को अच्छे से समझने के लिए आप वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखिए। Before start today topic, please like, subscribe and press bell icon button and share my video. Question क्या है हमारा? Find the probability for each of the following events. हमें पहला इवेंट क्या गिवन किया गया है? An odd number appears in a single toss of a fair die. अब इसे सॉल्व करने से पहले मैं एक फेयर die की सैंपल स्पेस बनाऊंगी। सैंपल स्पेस क्या होती है? All possible outcomes. अब हमारे फेयर die के पॉसिबल आउटकम्स कौन कौन से हैं? 1 2 3 4 5 6। ये एक फेयर die क्या हो गई? सैंपल स्पेस हो गई है। अब मैंने यहाँ से किस इवेंट की सिलेक्शन करनी है? odd नंबर्स की। अब odd नंबर्स हमारे पास इस सैंपल स्पेस में कौन कौन से हैं? 1 3 5। A be the event that odd number appears. अब नंबर ऑफ फेवरेबल केसेस कौन से होते हैं जो हमें कहा गया सिलेक्ट करने को, और वो क्या है हमारे odd number. अब देखिए नंबर ऑफ फेवरेबल केसेस में क्या आता है? 1 3 एंड 5। अब टोटल कितनी तादाद होगी इनकी? 3, 1 2 3। तो नंबर ऑफ फेवरेबल केसेस कितने हैं हमारे? 3। नंबर ऑफ टोटल आउटकम्स कितने होंगे हमारे? 6, 1 2 3 4 5 एंड 6। अब probability का फार्मूला क्या है? Probability of A is equal to number of favourable cases over number of total outcomes. तो 3 बाय 6, 3 ओवर 6। अब हम इसे कट करेंगे, 3 वन ज़ार 3, 3 टू ज़ार 6 is equal to 1 by 2। तो probability ऑफ ए क्या है हमारी? 1 बाय 2। अब मैं सेकंड इवेंट लेती हूँ। सेकंड इवेंट के इवेंट क्या है? Of 8 appears in a single toss of a pair of fair dice. या हमने दो die लेने हैं और उनको क्या करना है, हमने रोल करना है। ठीक है, अब रोल करने के बाद हमारे पास जो सैंपल स्पेस बनेगी वो ये वाली है। 1 1 1 2 मीन्स क्या कि अगर हम दो die को रोल करते हैं तो फर्स्ट पे 1 आया तो सेकंड पर भी क्या आएगा? 1। फर्स्ट पर 1 आया सेकंड पर 2, फर्स्ट पर 1 और सेकंड पर 3, फर्स्ट पर 1 और सेकंड पर 4, फर्स्ट पर 1 और सेकंड पर 5, फर्स्ट पर 1 और सेकंड पर 6। इसी तरह हम इस सैंपल स्पेस को कंप्लीट करेंगे। ये 36 पॉसिबल आउटकम्स हैं।
B be the event that sum of eight appears in a single toss of pair of fair dice. क्या मतलब है इसका कि आपने सम ऑफ एट लेना है कि यहाँ पर जिन जिन का सम, जिन पॉइंट्स का सम क्या होगा, एट होगा, हमने उसे क्या करना है, अपने इवेंट में यानी कि फेवरेबल केसेस में सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हमारा यहाँ पर है सिक्स और टू एट, फाइव और थ्री एट, फोर और फोर एट, फाइव और थ्री एट, सिक्स और टू एट। ये हमारे क्या हैं, फेवरेबल केसेस हैं। B is equal to two six three five four four five three और सिक्स टू, जो हमने फेवरेबल केसेस सेलेक्ट किए हैं। तो हमारे नंबर ऑफ फेवरेबल केसेस कितने हो गए, one two three four five, five. और नंबर ऑफ टोटल आउटकम्स कितने हैं हमारे, thirty six. Probability of B is equal to number of favourable cases over number of total outcomes. Favourable cases कितने हो गए हमारे, five over number of total outcomes कितने हो गए, थर्टी सिक्स। तो probability ऑफ बी हमारी क्या होगी, फाइव बाय थर्टी सिक्स। हमारा थर्ड इवेंट क्या है, at least one head appears in three tosses of a fair coin. क्या करना है, अपने तीन coins लेने और उनको क्या करना है, टॉस करना है। ठीक है, थ्री coins को जब आप टॉस करेंगे तो उसमें क्या होना चाहिए, at least one head appear होना चाहिए। ठीक है, देखिए अगर अब इसकी सैंपल स्पेस बनाने का मैं आपको सबसे इजी वे बताऊंगी। आपने दो, आपने coins की सैंपल स्पेस लेनी है। देखिए हेड टेल हेड टेल, तो आपने हेड को हेड के साथ मर्ज किया, हेड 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 टेल, फिर टेल को लेंगे टेल हेड टेल टेल। ये हमारी क्या हो गई, दो coins की सैंपल स्पेस। अब हमने क्या बनानी है, तीन coins की, इसमें थ्री टॉसेज होंगे। अब देखिए हेड और टेल, अब आप ये देखिए हेड हेड को हम किसके साथ मिलाएंगे, head head tail head tail head head tail tail head. अब हम किसे लेंगे इन सबके साथ, टेल को, head head tail head tail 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 head tail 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 tail. ठीक है, C be the event that at least one head appear. क्या होना चाहिए, वन हेड अपेयर होना चाहिए एटलीस्ट। तो क्या होगा, C is equal to head head head. हमने वो वाले आउटकम्स लेने हैं जिनमें एटलीस्ट वन हेड ज़रूर हो। अब आप यहाँ देखिए सैंपल स्पेस में सिर्फ इस वाले आउटकम के अलावा तमाम आउटकम्स में क्या है, हेड अपेयर है। तो हमने उस तमाम आउटकम्स यहाँ ले लिए। नंबर ऑफ फेवरेबल केसेस कितने हैं हमारे, seven. Total number of outcomes कितने हैं हमारे, eight. Probability of C is equal to seven by eight. Seven by eight is the probability of event C. Video को आखिर तक देखना है आपने, और अगर इससे रिलेटेड कोई भी question है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.